की छह बड़ी सरकारी भर्तियों के फॉर्म के बारे में, जिनके लिए आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। कुछ भर्तियाँ ऐसी हैं जिसके बारे में ज़्यादा लोगों को जानकारी नहीं होती, इसीलिए आप उसके लिए आवेदन करके आसानी से 2024 के अंदर सरकारी नौकरी पा सकते हैं। ये भर्तियाँ अलग अलग डिपार्टमेंट से आई हुई हैं, जहाँ पे आपको एफसीआई डिपार्टमेंट मिलेगा, patwari के पदों पे भर्तियाँ मिलेंगी, एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट, भारतीय पशुपालन विभाग भी आपको इसके अंदर मिलेगा और भी कई सारे डिपार्टमेंट है जिसके बारे में आगे इस वीडियो में हम बात करेंगे। कुछ भर्तियां ऐसी हैं जिनके लिए कोई भी किसी भी तरह का आपको एग्जाम नहीं देना होगा, सीधी भर्तियां हैं। कुछ भर्तियों के अंदर आपके डायरेक्ट इंटरव्यू होने हैं, ऑनलाइन तरीके से आपको आवेदन करना है। छः डिपार्टमेंट की बड़ी भर्तियों को मिला के अठारह हज़ार से ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी होती है। अठारह से लेकर पचपन साल का कोई भी कैंडिडेट आवेदन करेगा। महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दसवीं पास है, बारहवीं पास है तो ज़रूर आवेदन करें। इसके अलावा अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आपके लिए भी भर्तियों के नोटिफिकेशन है। आईटीआई, डिप्लोमा सभी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए भर्तियां हैं। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। चलिए शुरू करते हैं। तो आज की अपनी जो पहली वैकेंसी है जी ट्रिपल एस बी की तरफ से आई हुई है। अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं या फिर आप लोग गूगल पे जाके W W W dot Nokari Khabar dot com type करेंगे, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। इस वैकेंसी के लिए आवेदन एक जनवरी से इकतीस जनवरी 2024 तक चलने वाले हैं। एप्लीकेशन फीस यहाँ पे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का 500 और एससी एसटी पीएच का 400 लगेगा। एज की बात करते हैं तो 18 से 35 साल का कोई भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करेगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो आपको 4304 पदों पर भर्तियां देखने को मिल जाती हैं, जहां पे आपको जूनियर क्लर्क की, सीनियर क्लर्क की, हेड क्लर्क की, ऑफिस असिस्टेंट की, जूनियर क्लर्क की और ऑफिस सुपरिटेंडेंट की, इसके साथ यहाँ पे रजिस्ट्रार की और स्टाम्प इंस्पेक्टर की, वेलफेयर इंस्पेक्टर की, असिस्टेंट सोशल वेलफेयर ऑफिसर की, सोशल वेलफेयर इंस्पेक्टर की, कलेक्टर ऑफिस क्लर्क की और यहाँ पे होम मेकर से लेकर और भी कई सारी पोस्टें हैं जूनियर असिस्टेंट की, जिनको कैलकुलेट करेंगे 4304 पदों पे ये टोटल जो वैकेंसी है निकल के आती है। अलग अलग पोस्ट के हिसाब से टेन ट्वेल्थ ग्रेजुएट पास वाले आवेदन करेंगे। ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, मेल फीमेल दोनों आवेदन कर सकते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन करें ताकि आपको आगे भी अपडेट्स मिलती रहें। छब्बीस से लेकर उनचास हज़ार छः सौ रुपये की सैलरी आपको इसके लिए मिलेगी। दो तरह के आपके एग्जाम होंगे, एक प्रीलिम और एक मेंस। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। कैसे आप लोग आवेदन करेंगे उसके बारे में जानकारी है और अधिक जानकारी के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन और आवेदन करने का लिंक दिया गया है।
आज की अपनी दूसरी बड़ी वैकेंसी है रोजगार कार्यालय की तरफ से। इसके लिए आवेदन आप लोग कर सकते हैं, डेट्स पे ना जाइएगा, डेट्स को इंक्रीज कर दिया गया है। यहाँ पे आप लोग 30 जनवरी तक आवेदन करेंगे। अप्लीकेशन फीस इसके लिए बिल्कुल फ्री है। इंक्रीजमेंट का नोटिस आपको नीचे मिल जाएगा, डेट्स में जो इंक्रीजमेंट हुई है। यहाँ देख सकते हैं जो आपकी एज लिमिट है 18 से लेकर 40 साल की है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे 322 मिलेंगी, जहाँ पे अलग-अलग आपको पोस्टें देखने को मिलेंगी। Name of the post, number of vacancy यहाँ पे है सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की, सेल्स कोऑर्डिनेटर की, आरओ की, एआरओ की, एबीएम की, एएम की, डिजिटल मार्केटिंग की, टेलीकॉलर की, डायरेक्ट सेल्स की और इसी के साथ यहाँ पे आपको परचेज कस्टमर सर्विस की, नेटवर्क असिस्टेंट की, कोऑर्डिनेटर की, फील्ड वर्कर की, ट्रैफिक एनालिस्ट की और heavy and light vehicle driver की पोस्टें मिलेंगी। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट पास आवेदन करेंगे। ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी, मेल एंड फीमेल दोनों आवेदन करेंगे। 10 से बीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग की salary, written test, skill test, interview और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस पे आपको जो है तो सिलेक्शन पाना होगा। बाकी अधिक जानकारी के लिए यहाँ पे लिंक दिए गए हैं एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन का, इसको आप लोग देख सकते हैं। तीसरी जो government जॉब है वो rsmssb की तरफ से आई हुई है, जहां पे आपको एनिमल अटेंडेंट की वैकेंसियां मिलेंगी। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो 19 जनवरी से 17 फरवरी 2024 तक आपको आवेदन करने का समय दिया गया है। अप्लीकेशन फीस यहाँ पे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की 600 और बाकी बचे हुए कैंडिडेट को 400 रुपये देने पड़ेंगे। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 40 साल का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करेगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो 5934 पदों पे भर्तियां हैं, जहां पे एनिमल अटेंडेंट पशु परिचारी के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन मिलेंगे। 10th pass vacancy है, ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, मेल एंड फीमेल दोनों आवेदन करेंगे। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो यहाँ पे अपने क्वालिफिकेशन के आधार पे jobs को देख सकते हैं। 28 से लेकर पचहत्तर हज़ार रुपये की सैलरी है। सिलेक्शन की बात करते हैं तो written exam, document verification, medical और फाइनल मेरिट लिस्ट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। बाकी सभी इंपॉर्टेंट लिंक यहाँ पे दिए गए हैं, तो नोटिफिकेशन वगैरह को आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आज की अपनी चौथी government जॉब है food processing and preservation department की तरफ से, जहां पे आवेदन करने के लिए 9 जनवरी से 8 मार्च 2024 तक का समय दिया गया है। अप्लीकेशन फीस इसके लिए आपको नहीं देनी होगी, आप लोग निःशुल्क आवेदन करेंगे। एज लिमिट की बात करते हैं तो 18 से 45 साल का कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। यहाँ पे आपको वेरियस नंबर ऑफ पोस्टें मिलेंगी, जहाँ पे फूड प्रोडक्शन की आपकी पोस्ट देखने को मिलेगी। 8 पास वैकेंसी है ऑल इंडिया लेवल पर मेल एंड फीमेल दोनों के लिए। इसके लिए सैलरी रूल्स के अकॉर्डिंग ही रहेगी और आपका सिलेक्शन बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू के बेसिस पे होगा। साथ ही साथ आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा। अधिक जानकारी के लिए आप लोग यहाँ पे आएंगे, अप्लाई और नोटिफिकेशन की बटन पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेंगे।
पांचवी जो Government Job है वो निकल के आई हुई है subordinate ministerial services selection board की तरफ से patwari की रिक्रूटमेंट है। इसके लिए शॉर्ट नोटिफिकेशन ये यूँ कहें कि न्यूज़पेपर की तरफ से नोटिफिकेशन आ चुके हैं। patwari के पदों पर बम्पर भर्तियां, जिसके लिए आवेदन आने वाली जनवरी के 25 या उसके बाद से शुरू होंगे, जो कि फरवरी मंथ तक चलेंगे। अप्लीकेशन फ़ीस के बारे में अभी नोटिफिकेशन में कोई जानकारी नहीं है। एज लिमिट की बात करते हैं तो 18 से 40 साल का कोई भी कैंडिडेट आवेदन करेगा। वैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो 3000 पदों पर भर्तियां हैं, जहां पे patwari की पोस्टें होने वाली हैं। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट पास वाले आवेदन करेंगे। ऑल इंडिया लेवल की job है। मेल एंड फीमेल दोनों आवेदन करेंगे। इसके बाद सैलरी आपको patwari के पदों पर चौबीस हज़ार तीन सौ से लेकर सत्तर हज़ार प्लस यहाँ पे आपको मंथली की देखने को मिलेगी। ऑनलाइन एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पे आपका सिलेक्शन होगा। इंपॉर्टेंट लिंक की बात करते हैं तो अभी अप्लाई स्टार्ट नहीं है। न्यूज़पेपर के माध्यम से शॉर्ट नोटिफिकेशन आया है, उसका लिंक यहाँ पे है, इसको ज़रूर से एक बार डाउनलोड करें। आज की अपनी आखिरी और छठी नंबर जो job है इसको आप लोग पार्ट टाइम भी कर सकते हैं। पीएनबी पंजाब नेशनल बैंक की तरफ से ये job ऑफर आपको की जा रही है, जहां पे 2000 से ज़्यादा जो है तो एडवाइजर्स के पदों पर वैकेंसियां हैं। पीएनबी यानी पंजाब नेशनल बैंक है, एडवाइज़र के पदों पर वैकेंसियां हैं, 2000 से ज़्यादा job है, लेकिन पार्ट टाइम है, आप इसको कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं। आठवीं दसवीं बारहवीं पास है तो इसके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। 18 से 45 साल का कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। पाँच साल और तीन साल की छूट भी है। बीस हज़ार तक की सैलरी है। इंटरव्यू के आधार पे आपका सिलेक्शन है। एक से लेकर एक फरवरी यानी कि एक जनवरी से एक फरवरी तक आप लोग आवेदन भी कर सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसके लिए आपको यहाँ से नीचे आना होगा। किसी भी नोटिफिकेशन के लिए आपको इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन पे आ जाना है। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन मिलेगा, इसको जरूर डाउनलोड करें। कोई भी समस्या होती है कमेंट करें। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।